Good morning friends. तो Prelims Booster का पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। तो अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने रिसेंटली जो न्यू पार्लियामेंट बनाने का प्लान बन रहा है उसका शिलान्यास शिलान्यास किया है। तो उसका भूमि पूजन अभी रिसेंटली हेल्ड किया गया है। तो उस प्रोजेक्ट के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है क्या। तो ये प्रोजेक्ट जो है वो recently supreme court of India ने भी इसको हॉल्ट पे लगाया है, ठीक है। तो उन्होंने जो ये शिलान्यास करने के लिए तो परमिशन दे दी है, लेकिन उन्होंने कहा है कि अभी फ्यूचर कंस्ट्रक्शन जो है वो अभी उस पर हॉल्ट लगा के रखो जब तक जितने मैटर्स हैं अभी सब जुडिस मैटर्स जो हैं जब तक वो क्लियर नहीं होते तब तक ये प्रोजेक्ट शुरू नहीं होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो ये प्रोजेक्ट वैसे है है क्या? तो जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है ये एक रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जिसमें हमारी पार्लियामेंट की न्यू बिल्डिंग बनाई जाएगी और जो हमारा सेक्रेटरीट होता है, जो हमारा नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जिसमें है और ये प्राइम मिनिस्टर का रेजिडेंस, वाइस प्रेसिडेंट का रेजिडेंस, इन सबको न्यू बनाया जाएगा। तो ये पूरा रीडेवलपमेंट का एक प्रोजेक्ट है, ठीक है। अब रेनोवेशन नहीं हो रही है इसकी, याद रखो, पूरी की पूरी बिल्डिंग्स ही न्यू बनाई जा रही हैं, ठीक है। अब इसमें राष्ट्रपति भवन इंक्लूडेड नहीं है, याद रखना है, राष्ट्रपति भवन जो है वो नवा नहीं बन रहा है। तो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया जो है वो बननी है 2022 तक बन कंप्लीट हो जाएगी। तो 2022 तक इसलिए कर रहे हैं ताकि seventy fifth anniversary of India के इंडिपेंडेंस जो है उसको कमेमोरेट किया जा सके, उसमें सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पे न्यू सेशन न्यू पार्लियामेंट में कंडक्ट किया जा सके, ठीक है। तो इस प्लान में क्या है कि प्राइम मिनिस्टर का जो रेजिडेंस है जो साउथ ब्लॉक में है के पास है वो, और वाइस प्रेसिडेंट का जो हाउस है उसको जो नॉर्थ ब्लॉक के पास है उसको भी शिफ्ट किया जाएगा, न्यू बना बनाया जाएगा। जो वाइस प्रेसिडेंट का जो घर है उसको तो प्रॉपरली डिमोलिश ही कर दिया जाएगा, ठीक है। और जो अभी एग्जिस्टिंग हमारे नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक है, जहाँ पर हमारी जितनी भी मिनिस्ट्रीज़ होती हैं, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री, जितनी भी हमारी यूनियन यूनियन मिनिस्ट्रीज़ होती हैं, जिनके ऑफिसेज हैं, जो सेक्रेटरीट है एक तरह से हमारा, वो सब जो है नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक क्योंकि न्यू बन जाएगा, ये सारी सेक्रेटरीट न्यू बन जाएगा। तो ये जो नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक है इनको म्यूजियम बना दिया जाएगा, ठीक है। ऐसे ही जो हमारी एग्जिस्टिंग पार्लियामेंट है जो न्यू वाली बनाई जा रही है उससे बहुत बड़ी है जो न्यू वाली है, जो अभी जो न्यू बनाई जा रही है वो sixty four thousand five hundred square metres की है। इसमें eight hundred eighty eight M Ps Lok Sabha में और three hundred eighty four M Ps Rajya Sabha में बैठ सकेंगे और हर पार्लियामेंटेरियन का अपना सेपरेट ऑफिस होगा, ठीक है। अब ये पूरा जो प्रोजेक्ट है पार्लियामेंट वाला तो आपको मैंने बताया कि 2022 में कंप्लीट होगा, लेकिन जो पूरा प्रोजेक्ट है जिसमें नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक जो ये सारा जितनी सेक्रेटरीट हमारा प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस, रेजिडेंस, फिर वाइस प्रेसिडेंट का ऑफिस और रेजिडेंस, ये सब कुछ जो है ये 2024 में कंप्लीट होना है जब हमारे नेक्स्ट जनरल इलेक्शंस कंडक्ट किए जाएंगे, ठीक है।
अब सुप्रीम कोर्ट ने इसको रोका क्यों है इस प्रोजेक्ट को? सुप्रीम कोर्ट ने कहा है क्योंकि हमारे पास दस से ज़्यादा पिटिशंस आ चुकी हैं इस रीडेवलपमेंट प्लान के लिए, तो आपको हमने कहा था कि इस पर कोई कंस्ट्रक्शन वर्क शुरू नहीं होना चाहिए, लेकिन <coughs> आपने इस पर कंस्ट्रक्शन वर्क शुरू कर दिया है, तो अभी हम कंस्ट्रक्शन को रोक रहे हैं। आप अपनी इनॉग्रेशन कर लो, शिलान्यास कर दो, लेकिन आपको कंस्ट्रक्शन आगे नहीं करनी है, ठीक है। तो ये प्रोजेक्ट थोड़ा सा अब कंस्ट्रक्शन पे रोका हुआ है, ये प्रोजेक्ट पे अभी सुप्रीम कोर्ट ने हॉल्ट लगाया है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं ह्यूमन राइट्स डे। टेंथ दिसंबर को हर हर साल इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है उस दिन? क्योंकि उस दिन universal declaration of human rights को एक्सेप्ट किया था यूएन जनरल असेंबली ने 1948 में। तो एक यूएनजीए रेजोल्यूशन था टू हंड्रेड सेवनटीन ए, जिसको पेरिस में, अब आप याद रखो आप यूएन की जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, लेकिन जो ये UN declaration of human rights जो एक्सेप्ट की गई है वो पेरिस में एक्सेप्ट की गई है। तो पेरिस में इसको यूएनजीए रेजोल्यूशन को एक्सेप्ट किया गया था 1948 में, और फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स जो है वो यूनिवर्सली कैसे प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट किए जाएं उसी के ऊपर ये universal declaration of human rights है, ठीक है। अब बेसिकली उस ये इस ये स्लेवरी और स्लेव ट्रेड को हर तरह से की फॉर्म में जो स्लेवरी या स्लेव ट्रेड होता है उसको प्रोहिबिट करता है। और ये बेसिकली क्या है कि all human beings are born free and equal in dignity and rights, they are endowed with, जो भी ये पूरी लाइन है ये बेसिकली ह्यूमन राइट्स का एक डेफिनेशन उन्होंने दी है। इसमें ह्यूमन राइट्स के अलावा और कौन से राइट्स को आ, की बात की जा रही है? राइट टू, ये बेसिकली सारे हैं ह्यूमन राइट्स ही है, लेकिन इसमें राइट की एक प्रॉपरली डिफाइन कर दिया है कि ह्यूमन राइट्स के कौन कौन से राइट्स जो है वो मिलके ह्यूमन राइट्स बनते हैं। तो right to a nationality, right against arbitrary arrest, detention और exile, right to seek asylum from prosecution, right to freedom of movement and residence, ठीक है। तो ये सारे ह्यूमन राइट्स हैं। अब ये जो है universal declaration of human rights, ये कोई हमारे ऊपर ट्रीटी ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं होती किसी भी कंट्री के ऊपर, बट हाँ ये एक मापदंड है, इंटरनेशनल कम्युनिटी आपकी कंट्री को उसी हिसाब से रिकॉग्नाइज करेगी या आपको आपकी कंट्री को उसी हिसाब से देखेगी जिस हिसाब से अगर आपने ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन की हुई है, ठीक है। तो अब जो universal declaration of human rights है उसका वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा ट्रांसलेटेड डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट की सबसे ज़्यादा ट्रांसलेशन हुई हैं अलग अलग लैंग्वेजेस में। अब क्योंकि यूनिवर्सल ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है तो हम अपना एनएचआरसी देख लेते हैं, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। तो ये 1993 के एक्ट के मुताबिक बनाया गया, तो एक तरह से स्टैट्यूटरी बॉडी है ये। तो नेशनल ह्यूमन राइट्स जो कमीशन है ये अक्टूबर 1993 में एस्टेब्लिश किया गया था। तो सेक्शन थ्री ऑफ 1993 एक्ट जो है वो uh, उसके अंडर एनएचआरसी को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। ह्यूमन राइट्स की डेफिनेशन जो है वो सेक्शन टू डी में दी हुई है, तो ये पूरी डेफिनेशन है नीचे जो ह्यूमन राइट्स की। अब पावर्स एंड फंक्शंस क्या है, ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है और ऊपर से ये स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि ये पार्लियामेंट के एक्ट से बनाया गया। इसकी पावर्स है सिविल कोर्ट की जो जितनी पावर्स होती हैं ऑलमोस्ट उतनी ही पावर है, तो एक तरह से क्वाजी जुडिशियल बॉडी है national human rights commission. Composition देख लेते हैं। एक चेयरपर्सन होगा इसमें। अब चेयरपर्सन जो है वो 2019 से पहले तो सिर्फ कोई retired chief justice of India ही होता था, लेकिन 2019 में इस एक्ट में अमेंडमेंट किया गया है और कहा है कि retired chief justice of India ही नहीं, आ, कोई जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो होता है वो भी चेयरपर्सन बन सकता है, ठीक है। एक मेंबर होगा जज of the Supreme Court of India भी हो, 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 जो है वो भी होना चाहिए। दूसरा मेंबर एक और, वो एक chief justice of high court होना चाहिए, किसी भी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस। ये दोनों सिटिंग है। और जो चेयरपर्सन था पहले वो retired chief justice of India की बात होती थी, ठीक है। अब या फिर retired chief justice of India या फिर अब सिटिंग जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट भी जो है वो चेयरपर्सन हो सकता है, ठीक है। I am sorry, जो retired chief justice of India या फिर रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट भी एक चेयरपर्सन हो सकता है, ठीक है। चेयरपर्सन के केस में दोनों रिटायर्ड है, या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, या तो जो कि रिटायर हो चुके हो। लेकिन मेंबरशिप में जो है वो जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट और chief justice of high court ये दोनों सिटिंग होने चाहिए, ठीक है। थ्री मेंबर्स कौन से हैं जो कि जिनके पास ह्यूमन राइट्स की मैटर की नॉलेज हो, उनमें उन तीन में से एक जो है वो विमेन होनी चाहिए। और जो chairman chairperson of National Commission for Backward Classes, chairperson of National Commission for Protection of Child Rights and the Chief Commissioner for Persons with Disabilities जो है, ये तीनों जो है ये डीम्ड मेंबर्स ऑफ कमीशन माने जाते हैं। डीम्ड मेंबर्स मतलब कि जो भी चेयरपर्सन बनता रहेगा बैकवर्ड क्लासेस के नेशनल कमीशन का या फिर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स का या डिसेबिलिटीज़ वाले कमीशन का, वो automatically irrespective of who is in position, जो भी उसका चेयरपर्सन होगा वो ऑटोमेटिकली इसका मेंबर बनता जाएगा। डीम्ड मेंबर्स मतलब माना जाएगा कि वो मेंबर ही है कमीशन के। अमेंडमेंट्स क्या हुई थी, जैसा एक तो मैंने आपको चेयरपर्सन के कंटेक्स्ट में बता दिया कि अमेंडमेंट ये है। दूसरा एक और इसके अंदर है कि reduce the terms of chairperson, अब इसमें टर्म्स रिड्यूस की गई हैं। पहले पाँच साल जो टर्म होती थी मेंबर्स की और चेयरपर्सन की, उनको पाँच से अब तीन साल कर दिया गया है। और एक इसके अंदर है एलिजिबल फॉर रीअपॉइंटमेंट, पहले वो बार दोबारा रीअपॉइंट नहीं हो सकते थे, बट अब उनको एलिजिबल फॉर रीअपॉइंटमेंट कर दिया है कि दोबारा भी वो रीअपॉइंटमेंट की जा सकती है उनकी।
जज of a high court is also made as eligible. अब जो जैसे स्टेट, अब ये तो हमने नेशनल लेवल पर देखा, अब सेम जो स्टेट लेवल पर है उसमें जज ऑफ हाई कोर्ट जो है, who has been a जज ऑफ हाई कोर्ट, मतलब रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट जो है वो भी चेयरपर्सन बन सकता है state high commission, state human rights commission का। और या फिर जो पहले तो क्या था प्रोविजन कि chief justice of high court जो रिटायर हो चुके हैं वो ही सिर्फ स्टेट कमीशन के चेयरपर्सन बनते थे, लेकिन अब रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट भी स्टेट कमीशन के चेयरपर्सन बन सकते हैं। ठीक है, अब हमारा टॉपिक नेक्स्ट है नॉर्दर्न लाइट्स। तो नॉर्दर्न लाइट्स न्यूज़ में क्यों चल रहा है? क्योंकि अभी यूएस में वैसे ही तो ये जो नॉर्दर्न लाइट्स का कंसेप्ट है, नॉर्दर्न लाइट्स या सदर्न लाइट्स का कंसेप्ट, ये सिर्फ पोलर रीजन्स पे होता है, लेकिन अभी रिसेंटली ये नॉर्दर्न लाइट्स और सदर्न लाइट्स जो है वो यूएस की बहुत साउथ तक की स्टेट्स तक दिखने लग गया था। तो नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इलिनॉइस और पेंसिल्वेनिया जो यूएस के हैं वहाँ पर ये दिखना शुरू हुआ है। क्यों हुआ है? क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग सोलर विंड्स आई हैं अर्थ के ऊपर, उसकी वजह से जनरली जो एक फिनोमिना सिर्फ पोलर रीजन्स तक लिमिटेड था वो अब नीचे लोअर लैटिट्यूड्स पर भी आ गया है। ठीक है, तो अब देख लेते हैं कि ऑरोरा होता क्या है। तो ऑरोरा बोरियालिस आपने सुना होगा, और अगर नहीं सुना तो थोड़ा देख लेते हैं। ऑरोरा बोरियलिस ही है ये। अब ऑरोरा बोरियलिस क्या होता है कि सन के सरफेस के ऊपर से कुछ चार्ज मटेरियल निकलते हैं, चार्ज पार्टिकल्स निकलते हैं। जब वो अर्थ की एटमॉस्फेयर के में एंटर करते हैं, सोलर विंड के साथ एंटर होते हैं, वो जो चार्ज पार्टिकल्स हैं वो सोलर विंड के साथ कैरी होके अर्थ के एटमॉस्फेयर में जब वो एंटर करने की कोशिश करते हैं तो जो सन, जो हमारे मैग्नेटोस्फेयर है, मैग्नेटोस्फेयर क्या है अर्थ की, जो जिसमें हमारा जो ये मैग्नेटिक फील्ड है हमारे अर्थ का, तो ये जो है एक तरह से जो हमारे चार्ज पार्टिकल्स ऑफ सन और जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ है, ये दोनों जब इंटरेक्ट होते हैं जिस भी एरिया पे, उस एरिया में वहाँ पर ये लाइट्स बनती हैं, वहाँ पे ये लाइट्स एमिट होती हैं। तो एक तरह से ये हमारे अर्थ का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। हमारी अर्थ जो है वो मैग्नेटोस्फेयर से, जो सन से जो चार्ज्ड पार्टिकल्स आ रहे हैं उनसे अर्थ के हमारे प्लैनेट को बचाने की कोशिश कर रही है। तो जब वो दोनों इंटरेक्ट होते हैं तो वो फनल शेप्ड बनाने लग जाते हैं। अलग अलग तरह की लाइट आपने देखा होगा, blue blue light, green light, red light, अलग अलग तरह की लाइट्स आती हैं। वो क्यों आती हैं? जैसे आपको मैंने बताया कि हमारे मैग्नेटोस्फेयर में जैसे ही वो सोलर विंड्स एंटर करेंगी तो जो उसमें चार्ज्ड पार्टिकल्स हैं वो हमारे मैग्नेटिक फील्ड में जो हमारे चार्ज्ड पार्टिकल्स हैं जो हमारी प्रोटेक्शन के लिए हैं उनके साथ इंटरेक्ट होंगे, तो ये फनल शेप बनेगी और ये एक तरह से एक फिनोमिना निकलता है ऑरोरा बोरियालिस का। तो ऑरोरा बोरियालिस जो नदर्न लाइट्स को कहते हैं हम, जो नदर्न अगर नॉर्थ पोल के पास हो रही है ये फिनोमिना तो उसको हम कहते हैं नदर्न लाइट्स या फिर ऑरोरा बोरियालिस, या फिर अगर ये सदर्न पार्ट में हो रही है तो हम कहते हैं ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस या फिर सदर्न लाइट्स, ठीक है। तो पहले तो ये सिर्फ पोल्स में ही हम मानते थे कि सिर्फ पोलर रीजन में ही होता है, या तो नदर्न पोल में मतलब आर्कटिक वाले रीजन में, या फिर सिर्फ ऑस्ट्रेलिया या मतलब ये जो अंटार्कटिक वाला रीजन है सिर्फ वहीं पर दिखता था। बट अब क्योंकि सोलर विंड्स इतनी स्ट्रॉन्ग आई है इस बार, तो ये यूएस के भी जो पार्ट है वहाँ पर भी दिखने लगा है, ठीक है। अभी एक तरह से कुछ टाइम के लिए फिनोमेना दिखा है वहाँ पर। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कर्नाटका का एंटी काउ स्लॉटर बिल। अब रिसेंटली कर्नाटका ने की असेंबली ने इसको पास किया है बिल को, और कैटल स्लॉटर और के ऊपर बहुत स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स रखी हैं। तो इसके अंदर बीफ को डिफाइन किया गया है कि flesh of cattle in any form, और कैटल को डिफाइन किया गया है काओ या फिर काफ ऑफ अ काओ या बुल या बुलॉक या फिर ही और शी बफेलो। बफेलो, अब ये इसके अंदर ये देखो बफेलो भी जो है उसको भी बीफ के अंदर या कैटल के अंदर डिफाइन किया गया, तो बफेलो को मारना भी below the age of thirteen years जो है वो एक तरह से क्रिमिनलाइज कर दिया गया उसको, ठीक है। अब गौशाला की भी बात की गई है, उसकी भी डेफिनेशन दे दी गई है कि shelters established for the protection of and preservation of cattle registered with the department of animal husbandry and fisheries. तो एक तरह से गौशाला तक की भी डेफिनेशन दे दी है इसके अंदर। अब अरेस्ट कौन कर सकता है या सर्च कौन कर सकता है? सब इंस्पेक्टर या उससे ऊपर की कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो है वो पावर कर सक वो एम्पावर्ड है सर्च करने के लिए प्रीमिसेस के लिए या फिर कैटल और मटेरियल को सीज करने के लिए। पेनल्टीज़ क्या है? कॉग्निजेबल ऑफेंस है, मतलब इसमें हमारे को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑर्डर की ज़रूरत नहीं है, तो इसके लिए हमको जो पुलिस है वो डायरेक्टली एक्शन ले सकती है बिना वारंट के, सर्च कर सकती है या फिर अरेस्ट कर सकती है, और वायलेटर्स को थ्री से सेवन इयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट का इसमें प्रोविज़न है। अब नेक्स्ट प्रोविजन, नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, तो जो हमारे रशिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो एक थिंक टैंक में एड्रेस कर रहे थे, तो उन्होंने क्वाड के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं। तो उन्होंने कहा है कि ये जो क्वाड है, हमारा क्वाड क्या है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान की जो एक तरह से एक फॉर्म ऑफ अलायंस बना है जो अगेंस्ट चाइना इंडो पैसिफिक हमारे रीजन में, तो उसका हम क्वाड कहते हैं उसको। आपने इसके बारे में पढ़ा ही होएगा, हमने कई बार Prelims Booster में भी उसको डिस्कस किया है। तो रशिया ने, जो सर्जी लैवरोव है, जो फॉरेन मिनिस्टर ऑफ रशिया है, उन्होंने बोला है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज़ का एक प्लॉट है अगेंस्ट चाइना का, चाइना ये क्वाड जो है जिसमें इंडिया का यूज़ कर रही है वेस्टर्न कंट्रीज़, और पहली बार इंडिया ने, रशिया ने ये एक्सेप्ट किया है कि इस क्वाड से इंडिया और रशिया के टाइज जो है वो अफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। और थोड़ा और डिटेल्स भी देख लेते हैं क्या बोला है F M foreign minister Sergei Lavrov ने। उन्होंने बोला है कि वेस्टर्न कंट्रीज़ परसिस्टेंटली हमें मतलब बार बार अग्रेसिव होके और एक तरह से डेवियस पॉलिसी, मतलब एक क्लेवर पॉलिसी बना के जान के इंडिया को चाइना के अगेंस्ट कर रही है।
ताकि वेस्ट जो है वो इंडिया का यूज़ करके जो है वो चाइना को के अगेंस्ट एक माहौल बना रहे हैं वर्ल्ड वाइड, ठीक है। तो उनका वो मोटिव क्या कह रहे हैं, अब वो रशिया कह रहे हैं कि असल मोटिव जो है वो यूएस का और यूरोपियन कंट्रीज़ का जो है मोटिव ये है कि यूनिपोलर मॉडल बना दिया जाए जिसमें यूएस सोल पावर रहे वर्ल्ड वाइड, ठीक है। तो उनका वो कह रहे हैं कि मतलब क्वाड के थ्रू और ख़ासकर इंडिया को के, के थ्रू यूएस चाहता है कि चाइना को दबा दिया जाए और वर्ल्ड वाइड जो है वो यूनिपोलर वर्ल्ड हो जाए। यूनिपोलर वर्ल्ड मतलब क्या होता है कि जिसमें सिर्फ एक पावर हो, यूनिपोलर मतलब सिर्फ एक ही सबसे बड़ी पावर है जो पूरे वर्ल्ड को संभालती है। और यूएस और यूरोपियन कंट्रीज चाहते हैं कि वो सिर्फ यूएस रहे, कोई और पावर जो है बाईपोलर या फिर मल्टीपोलर वर्ल्ड ना बने। बाईपोलर मतलब यूएस और चाइना ना बने, दो पोल्स ना हो, या फिर मल्टीपोलर मतलब US, Russia, China, India, France, Germany, UK, ये ऐसा मल्टीपोलर वर्ल्ड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये एफ एम सर्जी लेवरोव की स्टेटमेंट है अगेंस्ट क्वाड, और इवन इंडिया को भी उन्होंने एक तरह से बोला है कि आप इनकी गेम्स में मत फंसो वेस्टर्न कंट्रीज़ की, they are trying to create a wedge between Russia, China and India, ठीक है। तो क्वाड का हम देख लेते हैं क्योंकि उन्होंने मिलिट्री और इकोनॉमिक रिस्पॉन्स की, मिलिट्री और इकोनॉमिक कंटेक्स्ट में बात करी है क्वाड की सर्जी लेवरोव ने। तो जो हमारा क्वाड है उसमें सबसे ज़्यादा connectivity, sustainable development, counter terrorism, non proliferation, maritime and cyber security और पीस, स्टेबिलिटी, प्रॉस्पेरिटी जो है इंडो पैसिफिक रीजन, उसके बारे में सबसे ज़्यादा डिस्कशन होती है। उसी के ही इन्हीं कंटेक्स्ट के आसपास हमारा जो क्वाड है वो बनाया गया है, ठीक है। अब इसी क्वाड के अंदर ही हमारा एक और मोटिव है सारी कंट्रीज़ का, जो मेंबर कंट्रीज़ हैं, कि जो चाइना का बी आर आई इनिशिएटिव है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उसके खिलाफ भी कुछ ना कुछ एक एफर्ट किया जाए ताकि जो बी आर बी आर आई है उसका उसका एक सस्टेनेबल अल्टरनेटिव वर्ल्ड को दिया जा सके, ठीक है। तो जैसे आपने देखा होगा कि एशिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर जो कि इंडिया और जापान मिलके बना रहे हैं, फिर इंडिया और यूएस मिलके साउथ एशिया में और इंडियन ओशन रीजन में ऐसा एक सिमिलर सा बी आर आई का एक अल्टरनेटिव देना चाहते हैं। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो है वो पैसिफिक आइलैंड की कंट्रीज़ में देना चाहते हैं। तो एक तरह से हम बी आर आई जो है चाइना का उसका अल्टरनेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं क्वाड की कंट्रीज़। अगर इकट्ठे नहीं होके कर रहे हैं तो एटलीस्ट बाय बायलैटरल लेवल पे या फिर अलग अलग लेवल पर हम चाइना के जो है बी आर आई का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। इंडिया ने अपने रिसेंटली नेवल टाइज जो है वो सारी क्वाड कंट्रीज़ के साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर ली हैं। जैसे आपने देखा होगा कि मालाबार जो हमारी नेवल एक्सरसाइज हुई थी इस बार तो इवन ऑस्ट्रेलिया भी उसमें इंक्लूड किया गया था, तो हमारा क्वाड एक तरह से मालाबार एक्सरसाइज में कंप्लीट हो गया था, जो क्वाड की सारी कंट्रीज इस बार हमारा मालाबार नेवल एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। तो ये हमारा जो है मिलिट्री और इकोनॉमिक दोनों का मिलकर एक मॉडल बनाता है क्वाड, ठीक है। उसी के अगेंस्ट रशिया ने एक स्टेटमेंट दिया, रशियन फॉरेन मिनिस्टर ने। तो ये हमारे आज के टॉपिक्स थे, इसके ऊपर आप पीडीएफ डाउनलोड करके Telegram Group से पढ़ लेना। और आ, आज के ही हमारे Telegram Group में वीकली कंपाइलेशन भी दी होगी। हम फ्राइडे मॉर्निंग में वीकली कंपाइलेशन जो है वीक की डालते हैं Telegram Group में, उसको भी आप पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लिया करो। हम ऐसे ही मंथली भी डालते हैं। हम जैसे ही मंथ एंड होता है विदाउट एनी फर्दर डू हम ज़्यादा टाइम नहीं उसके अंदर लगाते और हमेशा डिसिप्लिन वे में रेगुलरली आपको मंथ एंड होने पर ही हम आपको ये जो पीडीएफ है मंथली कंपाइलेशन की वो प्रोवाइड कराते हैं। उसके अंदर हम योजना मैगजीन की summary, down to earth magazine की समरी, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की समरी, वो सब भी Telegram Group में शेयर करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन करके वहाँ से सारी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो we'll meet next time with new topics. Until then, good bye and take care.